हेलो बच्चों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। बच्चों हम आप लोगों को क्लास टेंथ की मैथ पढ़ा रहे हैं, जिसमें बच्चों हम Real number पढ़ा रहे हैं। क्या बच्चों? Real number. बच्चों आज हमारा टॉपिक क्या है? <clears throat> Topic है हमारा एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री। क्या बच्चों? Exercise one point three question number three, जो कि ये क्लास टेंथ की मैथ है, जिसमें real number real number N C E R T से, जो कि exercise one point three question number three है। क्या है बच्चों मेरा question? Prove that the following are irrational. हमको इसको जो फर्स्ट सेकेंड थर्ड है इसको इरेशनल नंबर प्रूव करना है। तो कैसे होगा बच्चों इरेशनल नंबर प्रूव? चलिए हम देखते हैं सॉल्यूशन। पहला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड का पहला पार्ट। फर्स्ट पार्ट क्या है बच्चों? One by root two, one by root two है बच्चों, इसको हमको इरेशनल नंबर प्रूव करना है। तो कैसे प्रूव करेंगे, चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले क्या होगा बच्चों, इसको हमको प्रूव करने के लिए क्या मानना पड़ेगा, इसको हमको रेशनल नंबर मानना पड़ेगा। सबसे पहले क्या मानना पड़ेगा? Rational number. तो क्या हो जाएगा बच्चों, let let one by root two be a rational. क्या बच्चों, let one by root two be a rational. ठीक है बच्चों, उसके बाद क्या होगा, one by root two equal to a by b हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब यहाँ हमको रूट टू लेना है, इसलिए हम इसको ले सकते हैं बी बाई ए। क्या लिख सकते हैं? B by a equal to root two, इसको अपोजिट हो जाएगा। अगर हम बी बाई ए करेंगे तो रूट टू बाई वन हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब यहाँ से हम देख सकते हैं जो ये हमारा क्या है, रेशनल। क्या है बच्चों? रेशनल है। और ये हमारा क्या है, इरेशनल। क्या है? इरेशनल है। क्या है बच्चों? इरेशनल है। तो हम जानते हैं क्या बच्चों, since we know that since we know that root two is irrational, irrational. क्या बच्चों, since we know that root two is irrational, इसलिए बच्चों कभी भी कभी भी बच्चों क्या होगा, इरेशनल इरेशनल कभी भी इक्वल नहीं होगा रेशनल नंबर। ठीक है बच्चों, इरेशनल कभी इक्वल नहीं होगा rational number. So so our assumption so our assumption was incorrect. क्या बच्चों, so our assumption was incorrect. यहाँ से इसलिए इरेशनल के इक्वल रेशनल नहीं होगा। So our assumption was incorrect, जो हमने माना था वो इनकरेक्ट है। तब बच्चों यहाँ से हमारा वन बाई रूट टू, क्या बच्चों one by root two proved, क्या बच्चों one by root two proved irrational number, irrational number हमारा प्रूव होता है। So one by root two proved irrational number. तो बच्चों हमने वन बाई रूट टू को इरेशनल नंबर प्रूव कर लिया है। चलिए बच्चों हम क्वेश्चन नंबर थर्ड का सेकेंड पार्ट देखते हैं, वो कैसे इरेशनल नंबर प्रूव होगा। सेम बच्चों यही मेथड लगेगा जो क्वेश्चन नंबर थर्ड के फर्स्ट पार्ट में लगा है, यही मेथड से प्रूव होगा। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे उसको सेकेंड पार्ट को। बच्चों बहुत ही है ये, मान लीजिए कि root five, root two, root three से प्रूव करने से आसान ही है, इसको बहुत आसान तरीके से हम प्रूव कर सकते हैं। अब क्या है बच्चों, सेवन रूट फाइव, क्या है बच्चों सेवन रूट फाइव, इसको हमको इरेशनल प्रूव करना है। ये कैसे प्रूफ होगा बच्चों, चलिए देखते हैं। इसको अभी सबसे पहले क्या मानना पड़ेगा, let seven root five be a rational. सबसे पहले इसको हमको रेशनल मान के चलना पड़ेगा, रेशनल नंबर मान के चलना पड़ेगा। उसके बाद क्या बच्चों, seven root five equal to a by b हो जाएगा। अब सेवन इधर मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, root five equal to a by seven b हो जाएगा। अब यहाँ से हम देख सकते हैं बच्चों क्या जो रूट फाइव है वो क्या है बच्चों, हमारा इरेशनल है। क्या है, इरेशनल है। और जो ए बाई सेवन बी है वो क्या है बच्चों, रेशनल है। क्या है, रेशनल है। तो हम क्या कह सकते हैं, since we know that root five is irrational, irrational, हमारा रूट फाइव क्या है, इरेशनल है, इरेशनल है। इसलिए बच्चों कभी भी हमारा इरेशनल के इरेशनल के इक्वल नहीं होगा रेशनल नंबर। ठीक है बच्चों, rational number. So our assumption, so our assumption was wrong होता है, our assumption was wrong since, इसलिए बच्चों, इसलिए हमारा seven root five irrational proof होता है, इरेशनल प्रूफ होता है। ठीक है बच्चों, इसलिए हमारा seven root five irrational proof होता है। फर्स्ट पॉइंट ये याद कर लीजिए, सेकंड पॉइंट ये याद कर लीजिए, थर्ड पॉइंट ये याद कर लीजिए। उसके बाद हमारा ये root five seven root five irrational number proof हो गया। अब बच्चों हम क्वेश्चन नंबर थर्ड के थर्ड पार्ट देखते हैं, वो कैसे प्रूफ होगा। बच्चों ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, इस तरह के क्वेश्चन बच्चों बोर्ड में आता है, कैसे कि रूट टू प्रूफ करिए रेशनल नंबर है कि नहीं है। चलिए बच्चों हम क्वेश्चन नंबर थर्ड के थर्ड पार्ट देखते हैं क्या है। सिक्स प्लस रूट टू ये है, इसको भी बच्चों को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मानना पड़ेगा कि ये रेशनल नंबर है, तो क्या हो जाएगा, let six plus root two be a rational, rational. ठीक है, सिक्स प्लस रूट टू क्या है, रेशनल नंबर है, तो क्या हो जाएगा six plus root two equal to a by b, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं बच्चों। अब हम सिक्स को इधर ट्रांसफर कर देंगे इस साइड, तो क्या हो जाएगा root two equal to a by b, a by b minus six हो जाएगा। अब यहाँ से क्या हो जाएगा रूट टू, अब यहाँ से बी यहाँ वन है, यहाँ से बी एल सी एम हो जाएगा। ठीक है बच्चों, बी एल सी एम हो जाएगा, बी का यही रहेगा, ए माइनस सिक्स बी हो जाएगा। ठीक है बच्चों, क्या हो गया, क्या हो गया बच्चों, root two equal to a minus six b, क्या a minus six b by b हो गया। ठीक है बच्चों, अब यहाँ से हम क्या जानते हैं कि जो रूट टू है वो क्या है, इरेशनल है, क्या है, इरेशनल है। और जो a minus six b upon b है वो क्या है, रेशनल है, क्या है, रेशनल है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से क्या हम लिख सकते हैं, since we know that root two is irrational. क्या है बच्चों, हमारा रूट टू क्या है, इरेशनल है। इसलिए बच्चों इसलिए कभी भी इरेशनल इरेशनल के कभी भी इक्वल नहीं होगा रेशनल। ठीक है बच्चों, इरेशनल कभी भी इक्वल नहीं होगा रेशनल के। सो our assumption तो our assumption was wrong, हमारा एजप्शन यहाँ से रॉन्ग होता है। इसलिए बच्चों क्या है, सिक्स प्लस रूट टू हमारा प्रूफ होता है क्या, इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर। चलिए बच्चों हमने सीख लिया कि जो क्वेश्चन नंबर थर्ड का फर्स्ट सेकेंड थर्ड पार्ट कैसे इरेशनल नंबर प्रूफ होगा, हमने प्रूफ कर लिया। चलिए बच्चों हमारा लेक्चर याद यहीं तक था। बच्चों हमारा आप लोग को सिर्फ एक रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब शेयर कमेंट करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारा लेक्चर आप लोगों तक पहुंच सके। धन्यवाद बच्चों, आप लोग अच्छे से पढ़िए, अपना बोर्ड में अच्छे से नंबर गेन करिए। धन्यवाद बच्चों।